पूरी दुनिया अब तक इस्राइल और हमास का जो युद चल रहा है उसकी destructive जो images थी जिस तरीके की विद्वनसक तस्वीरे निकल कर सामने आई थी कोई अब तक भूल नहीं पाया चाहिए रश्या युक्रेन का युद हो या फिर इस्राइल और हमास का युद हो लेकिन इन स समझ़ए कि यहां यहां एक हुती विद्रोही जो है वो है कौं अगर शॉट में समझा जाए तो इस तरीके से हमास एक आतंकवादी संगतन है ठीक वैसे ही हुती विद्रोहीों को भी आतंकसा अहां जाता है यानिलमन ने hardest जो है यहां इंहां जो है यहां पर शुदी काल की यहां तक कि यमन के कुछ जगाए जहां पर यमन की सरकार की चलती है बाकी जगापर हूती विद्रोही का ही चलता है जिस तरीके से हम हमास का भी देख चुके हैं लेकिन इन सब के बीच में समझें कि आकर यह लड़ाई की शुरुवात जो है वो कहां से हुई इस लड़ाई क लड़ी जगापर जहां पर सबसे ज़ादा तेल का आयात निर्याद किया जाता है तेल जाहिर सी बात सबसे बड़ा वैपार की शित्र में जो है माना जाता है और ऐसे में यहीजिश हुआ कि वो जंगी जाजों पर किये गए बार-बार जो है ये कोशिश की जाती रही तमाम देशों की तरफ से कि हूती विद्रोही जो है वो समझ जाए कि वो जो है बार-बार उन्हें कोशिश की जाती रही बार-बार बात करने की कोशिश की जाती रही चाहे वो भारत हो अमारिका हो ब्रिटेन हो चीन हो फ्रांस हो क्योंकि तमाम देशों के जहाद वहां पर उस लाल सागर में मौजूद है लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं हूती विद्रोही जो है वो समझने को तयार नहीं थे अब क्या था अब कुछ हुआ इस तरीके से कि अमेरिका और ब्रिटेन के बीश मे आप देख रहे हैं यह अमेरिका और ब्रिटेन का सयुक्त ऑपरेशन कहीं जो एक प्लान है जिसमें यह जो है बेस्मेंट से टेक आफ होते हुए नजर आ रहे हैं और इन्होंने सीधे मिसाइले दागी हैं यमन के अंदर हूती विद्रोहियों के ठिकानों पर जिस तरीके स आप यह समझें कि अब ऐसे में इसका असर जो है वो दुनिया पर क्या होगा क्योंकि तेल आयात निर्यात की बात करें तो सबसे बड़ा वैपारिक शित्र जो है वो तेल का ही है यह बात हर कोई जानता है लेकिन अब जब इतनी जादा जंगी जहाज़ों को निशाना बना जो होगा करें जो होगा जो होगा तेल करें देल कर दो दो इतनी है